जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, कैसे Rapid Dragon program Bharat के C-17 और सी थर्टी एयरक्राफ्ट को Bomber एयरक्राफ्ट में बदल सकता है। जी हाँ, अमेरिका वायुसेना USAF के रैपिड ड्रैगन कार्यक्रम ने पिछले महीने palletised munition deployment systems की परिचालन उपयोगिता का आकलन करने के लिए अपना पहला सिस्टम लेवल फ्लाइट टेस्ट किया। Rapid Dragon program वायुसेना सामरिक विकास योजना और प्रयोग Development Planning and Experimentation SDPE कार्यक्रम के नेतृत्व में एक प्रयोग अभियान है, जिसके तहत एक प्रदर्शित करने की योजना है कि C-17A Globemaster III और C-130J Super J के होल्ड को क्रूज मिसाइलों में परिवर्तित किया जा सकता है। साइलो की AGM-158B Joint Air to Air Surface Stand Off Missile एक एक्सटेंडेड रेंज cruise missile को पैराड्रॉप कर सकता है। जी हाँ, कार्यक्रम की योजना airlifter को हथियार देने और उन्हें हथियार ट्रकों में बदलने की है ताकि यह गतिरोध हथियार क्षमता की स्टैंड अप वेपन कैपेबिलिटीज पेशकश कर सके, जो एडिशनल Bomber क्षेत्र रक्षण से कहीं अधिक सस्ता होगा और भारत के लिए जो ये दोनों एयरक्राफ्ट बेड़े का संचालन करता है तो और हमारे पास और अभी कोई कन्वेंशनल Bomber एयरक्राफ्ट नहीं है, तो इसे देखते हुए ये एक वरदान के रूप में आ सकता है हमारे आर्म फोर्सेस के लिए। जी हाँ, अपने बजट से छेड़छाड़ किए बिना अपनी जमीन हमले की क्षमताओं को बढ़ाएं, क्योंकि हमारे पास जो प्लेटफॉर्म मौजूद है C-17 और C-130 aircraft. ध्यान रखें, indian airforce ने अतीत में AN-32 और AN-12 aircraft को सीमित भूमिकाओं में इस्तेमाल किया है, जो केवल फ्री फॉल ग्रेविटी बॉम्ब्स के लिए। जी हाँ, बड़ी बात यह है कि USAF United State of Air Force और indian airforce पहले से ही संयुक्त रूप से एयर लॉन्च किए गए स्वार्मिंग ड्रोन के लिए काम कर रहे हैं, जिन्हें सी थर्टी जे जैसे मदरशिप ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट से लॉन्च किया जा सकता है। फिर उनके मिशन को पूरा होने के बाद मदरशिप द्वारा रिकवर किया जा सकता है, मतलब वो फिर लौट के आ जाएंगे मिशन फुलफिल करने के बाद।